इंसानी शरीर में गर्दन के ठीक बीच में होता है थायराइड ग्लैंड और थायराइड ग्लैंड का काम है शरीर में थायराइड हार्मोन का संतुलन बनाकर रखना। शरीर में थायराइड हार्मोन नॉर्मल से ज़्यादा हो जाए तो इस कंडीशन को hyperthyroidism कहते हैं। आइए आज आपको उन आठ कॉमन लक्षणों के बारे में बताता हूँ जिससे आप खुद ये डायग्नोस कर सकते हैं कि कहीं आपको hyperthyroidism है कि नहीं। तो पहला सिम्टम है वेट लॉस। hyperthyroidism के मरीज़ को भूख भी ज़्यादा लगती है, लेकिन खाना हमेशा भरपेट खाने के बावजूद मरीज़ का वेट लॉस होने लगता है। रैपिड और इरेगुलर हार्ट बीट, जिसकी वजह से मरीज़ को अपने दिल की धड़कन बहुत तेज़ महसूस होती है, जिसे पैल्पिटेशंस कहते हैं। हीट इंटॉलरेंस यानी कि बहुत गर्मी लगना और पसीना आना। हैंड ट्रेमर्स यानी कि हाथों में कपकपी बने रहना। पांचवा और इंपॉर्टेंट सिम्टम है आंखों का बड़ा हो जाना और कम झपकना। hyperthyroidism पेशेंट की आंखें आईलिड से बाहर आ जाती हैं और काफ़ी बड़ी और डरावनी दिखती हैं और आंखें कम झपकती हैं। महिलाओं में पीरियड्स का इरेगुलर हो जाना या पीरियड्स बिल्कुल बंद हो जाना hyperthyroidism का एक इंपॉर्टेंट सिम्टम हो सकता है। सातवां सिम्टम है फ्रैक्चर होने का रिस्क रहना। आठवां और आखिरी सिम्टम है लूज स्टूल्स या डायरिया की शिकायत रहना।